हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? TAROT expert666 पे आपका बहुत तहे दिल से ध-, स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करें गाइस, उसमें मैं ये चेक करने वाली हूँ कि वो आपके लिए, आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं, ठीक है। यानी कि वो कभी आपके लिए स्टैंड लेंगे, आपके मन में बातें आती होगी आपके रिलेशनशिप को लेके कि क्या कभी आपके पार्टनर आपके लिए कोई स्टैंड लेंगे, क्या कभी आपका पक्ष लेंगे, क्या कभी आपके लिए कोई भी ऐसा रिस्क लेके कोई काम करेंगे। तो मैं आज यहाँ पे यही देखने वाली हूँ गाइस, सिचुएशन कुछ भी हो, आपके पार्टनर आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं, ठीक है। तो आज का मेरा टॉपिक यही होगा कि आपके पार्टनर आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं, ठीक है। सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, अपने तरीके से देखिएगा, ये जनरल रीडिंग है। आप सबसे जितने मैच करें मैसेजेस उतना ही लीजिएगा, ज़बरदस्ती अपनी सिचुएशन में फिट मत कीजिएगा कोई भी बात, ठीक है। मैं एक इंट्यूटिव कार्ड रीडर हूँ, जो मेरी इंट्यूशन कहेगी वो मैं आपको बताऊँगी, ठीक है। ये सिर्फ मैसेजेस कन्वे करने वाली बात है, ठीक है। तो आपसे जितना मैच करें उतना ही लीजिएगा, ठीक है। रीडिंग में जाने से पहले एक छोटी सी जानकारी पर्सनल रीडिंग को लेके जो मैं हमेशा बताती हूँ, अगर आप स्किप करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। पर्सनल रीडिंग अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सअप नंबर है, वहाँ जाके मुझे मैसेज कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, ठीक है। अगर कोई और कमेंट सेक्शन में आपको नंबर देता है तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, वो मेरा नंबर नहीं है। आप सिर्फ आ, मतलब फंस जाएँगे वहाँ पे नंबर देखिए या फिर आ, कोई पैसे देखिए। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मेरा नंबर मिलेगा और मैं फुल रीडिंग करती हूँ गाइस, एक या दो रीडिंग नहीं करती हूँ। मैं फुल रीडिंग के लिए जो अमाउंट दिख रहा है वो फुल रीडिंग का है, ठीक है। एक या दो क्वेश्चन के लिए मैं रीडिंग नहीं लेती हूँ, मैं फुल रीडिंग देती हूँ, ठीक है। और एक वीडियो बना के आपको व्हाट्सअप नंबर पे, आप ही के नंबर पे भेजती हूँ, ठीक है। जो न-, जिस व्हाट्सअप नंबर से आप मुझे मैसेज करते हैं उसी पे आपको रीडिंग, वो वीडियो मिलेगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, आप कौन से नंबर पे चाहते हैं, वो वीडियो कौन से नंबर पे लेना चाहते हैं, उसी पे मुझे पेमेंट कीजिएगा, ठीक है। चलिए, और अगर आप इंडिया से बाहर भी हैं तो बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। मनी ट्रांजेक्शन का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं अब, ठीक है। मेडिटेट कीजिए, अपने इष्ट देव को फर्स्ट ऑफ ऑल याद कीजिए, ठीक है। उनका होना हमारे, अ, अपने इष्ट देव का होना हमारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो कोई ना कोई गुरु, कोई ना कोई इष्ट देव ज़रूर होना चाहिए हमारी लाइफ में, उनसे हमको अच्छी गाइडेंस मिलती है और हम किसी पे ट्रस्ट कर पाते हैं, यानी कि हम जो बातें दूसरे से शेयर नहीं कर सकते वो बातें हम उनसे शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो अपने इष्ट देव को कहिए और किसी से नहीं कहिए, ठीक है। दुनिया क्या होती है, एक बहुत छोटी सी बात बताना चाहती हूँ रीडिंग में जाने से पहले कि दुनिया क्या आती है, आपकी बातें सुन लेगी, आपका दुखड़ा सुन लेगी, उसके बाद वो या तो उस बात को फैला देंगी, मतलब अधिकतर ऐसा होता है, मोस्टली ऐसा होता है कि हम जब किसी को दुखी होकर कोई बात बताते हैं वो, वो जो बातें दुनिया तक पहुंच जाती है, ठीक है। दूसरी बात ये है कि कोई भी आपको सजेशन देगा नहीं देगा, बहुत अच्छा दोस्त होगा तो ज़रूर देगा सजेशन, लेकिन ज़्यादातर लोग मज़े लेते हैं इस बात के कि आप दुखी हो। तो इस वजह से मैं यहाँ पे कहना चाहूँगी कि अपनी दुख और अपनी खुशी अपने आप तक रखिए। खुशियाँ तो बांटनी चाहिए, डेफिनेटली बांटनी चाहिए, लेकिन अपनी दुख को अपने अंदर रखिए, उसका सॉल्यूशन ढूंढ लीजिए और डेफिनेटली कोई ना कोई इष्ट देव ज़रूर होना चाहिए आपका, ठीक है, जिसको हम अपने दुखड़े सुखा सुना सकते हैं, ठीक है। और मैं यहाँ पे बिलीव ये भी करती हूँ कि जो हमारे इष्ट देव होते हैं वो ही हमारी हेल्प करेंगे, ठीक है। चाहे सब साथ छोड़ दें लेकिन वो कभी आप आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। तो अपने इष्ट देव जो भी आपकी जाति या जो भी धर्म है आपका, अपने इष्ट देव को सबसे पहले ध्यान में रखिए और उनको सबसे आगे रखिए, ठीक है। उसके बाद अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। बहस बहुत हो गई। <laughs> ओके गाइस, सबसे पहले एनर्जी चेक करेंगे, उसके बाद उनकी करंट फीलिंग्स, इंटेंशन चेक करेंगे, उसके बाद मैं ये बताने वाली हूँ कि वो आपके लिए क्या, किस हद तक जा सकते हैं आपके रिलेशनशिप में, ठीक है, और उससे आपको क्या मिल सकता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिस्कस करूँगी, ठीक है। सबसे पहले स्टार साइन की बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए, कोई कैंसर हो सकता है, कैप्रिकॉन कोई हो सकता है, ठीक है, टॉरस, एक्वेरियस, सेजिटेरियस, जेमिनी, ये स्टार साइन दिखे मुझे। अब हिंदी में बता दूं क्योंकि आप बोलते हैं हिंदी में तो बताया नहीं। कैंसर यानी कर्क राशि, कैप्रिकॉन यानी मकर राशि, और टॉरस यानी वृषभ राशि, एक्वेरियस यानी कुंभ राशि, सेजिटेरियस यानी धनु राशि और जेमिनी यानी कि मिथुन राशि, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। इनकी एनर्जी सबसे पहले बताना चाहूँगी, ठीक है। ये मुझे लगता है ये जो इंसान है आपके, मतलब जो मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, ये इंसान कहीं ना कहीं अपने आप को, जैसे आपके सामने जो रियलिटी है वो नहीं बताते, ठीक है। इनकी एनर्जी आपको लेकर ये है कि ये कुछ जो रियल में बताना चाहिए वो नहीं बता रहे, कुछ छुपा रहे हैं और ये कहीं ना कहीं किसी से अटैच है। मुझे third party fourth party situation लग रही है, लेकिन जितना आपसे मैच करे। और ये देखिए किसी न किसी से अटैच है और मुझे ये लग रहा है कि या तो इनका घर शिफ्ट हो रहा है, या फिर ये मकान चेंज कर रहे हैं, या फिर कहीं दूर जा रहे हैं, या फिर मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है कि कोई लिटरली कोई ट्रैवलिंग कर रहा है, ठीक है। आपसे दूसरे शहर में रहते हैं तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि या तो आपसे दूर जा रहे हैं या फिर आपसे मिलने की कोई प्लानिंग कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई बिजनेस ट्रिप भी हो सकती है, लेकिन कोई ना कोई ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे ये आपके साथ एक नया रास्ता, नई एक मतलब खोज करना चाहते हैं। नई खोज का मतलब ये है कि आपके साथ एक नयापन अपने रिलेशनशिप में चाहते हैं और इसके लिए एक जर्नी स्टार्ट करना चाहते हैं, यानी कि एक साइकिल आपसे स्टार्ट करना चाहते हैं। ये बहुत ज़्यादा अपने आप अपने मन को बना चुके हैं, यानी कि अंदर ही अंदर आपके लिए बहुत सोचते हैं और कई बार इनको ये भी लगता है कि यस इस रिलेशनशिप में पोटेंशियल है, यानी कि आगे बहुत कुछ दिखता है इनको रिलेशनशिप में। आपके साथ इनको बहुत आगे तक मतलब इमेजिन होता है और डेफिनेटली अंदरूनी तौर से बिल्कुल तैयार है। बाहरी तौर से कुछ चीज़ें को, कुछ चीज़ें जैसे कोई काम है या कोई अपनी करियर साइड से ये चीज़ों को ऑर्डर में रखना चाहते हैं सिर्फ, ठीक है, इतनी सी बात है। यहाँ पे देखिए जो भी इनकी पर्सनल लाइफ है या तो मुझे लगता है थर्ड पार्टी सिचुएशन है, अगर नहीं भी है इनकी तरफ से तो भी अपनी पर्सनल लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा खुश नहीं है। इन्होंने कभी भी मतलब स्ट्रगल को ही देखा है। अब हमेशा इन्होंने चाहा ये है कि मतलब बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो, बहुत ज़्यादा इनको अपनी पसंद का कोई पार्टनर मिले, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये हमेशा अनसेटिस्फाई रहे अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर, ठीक है। और ये आप सक्सेस चाहते हैं, आपसे दूरियाँ कम करना चाहते हैं और एक नया साइकिल आपसे शुरू करना चाहते हैं। और इन्होंने एक जैसे कहते हैं ना कि मन में पक्का कर लिया है कि आपके साथ ही जाना है, ठीक है। और कोई इनके दिमाग में मुझे नहीं लगता, ठीक है। और कोई ऑप्शन के रूप में हो सकता है, लेकिन ऑप्शन सिर्फ ऑप्शन होते हैं, ठीक है। ये सोच आपके लिए रहे हैं और दिमाग भी आपके लिए चला रहे हैं, ठीक है। मुझे लगता है कि कोई ना कोई प्लानिंग चल रही है इनके दिमाग में और ये कहीं ना कहीं किसी से राय भी ले रहे हैं। आपको एक बहुत अच्छा एडवाइज़र मानते हैं, लेकिन आपसे संबंधित कोई राय किसी और से लेते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे इनका थर्ड आई चक्रा, यानी कि क्या होता है थर्ड आई चक्रा, यानी कि किसी को मतलब जैसे दिखने लगा है आगे, ठीक है, कि आगे आने वाला भविष्य क्या है। तो यानी कि मैंने जैसे कहा कि पोटेंशियल देखते हैं आपके रिलेशनशिप में, आपके साथ काम करना, आपके साथ रिलेशनशिप चलना इनको जायज़ लगता है। तो डेफिनेटली मुझे ये लगता है कि आपके साथ ये कोई विश फुलफिलमेंट करना चाहते हैं, कोई कमिटमेंट जैसी वाली बात, ठीक है। और मुझे ये भी लग रहा है कि इनकी पर्सनल पर्सनल लाइफ जो है हील नहीं है और कहीं ना कहीं कोई डिवोर्स की या कोर्ट कचहरी चल रही है, ऐसा भी बहुत से लोगों के लिए होगा, ठीक है। ये बहुत उस रिलेशनशिप को चलाने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन वहाँ पे इनको कुछ भी नहीं हासिल हुआ। हमेशा मतलब एक जैसे कहते हैं अनसेटिस्फाई रहे ये अपनी पर्सनल लाइफ को लेके, ठीक है। यहाँ पे करंट फीलिंग्स देखूँ तो देखिए सबसे पहले कुछ नंबर दिखाई दे रहे हैं। मुझे लगता है कि देखिए सेवन नंबर आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर फोर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है, और यस नंबर थ्री और और सिक्स नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं आपकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है या फिर आपकी एज हो, एज तो एज तो क्या होगी <laughs> डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, ठीक है। तो इनकी करंट फीलिंग्स क्या है? सबसे पहले ये मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपके बिना बोर फील कर रहे हैं, ये बहुत से लोगों में बैठे रहते हैं लेकिन इनको अकेलापन फील होता है, ये आपको याद करते रहते हैं। और कई बार इनको ये भी लगता है कि अगर आपने इनसे दूर तो नहीं चले गए, यानी कि दूरियाँ तो है, मुझे लगता है लॉन्ग डिस्टेंस है आप में, बहुत से लोगों में ऐसा लग रहा है कि आप दोनों दूर दूर रहते हैं और आपका कोई हो सकता है कि मीडिया से रिलेटेड कोई कनेक्शन हो, ठीक है, आप सोशल मीडिया पे मिले हैं, ऐसा भी मुझे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है, ठीक है। ये डेफिनेटली मतलब जैसे कोई प्लानिंग चाह रहे हैं आपसे, ठीक है, ये बहुत प्लानिंग के साथ आना चाहते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। और यहाँ पे देखिए आपसे मिलने की तमन्ना है। करंट फीलिंग्स में मैं यही देख पा रही हूँ कि आपसे मिलना चाहते हैं और ये गिव अप नहीं करना चाहते। सिचुएशन जो भी हो, थर्ड पार्टी मुझे यहाँ पे दिख रही है इनकी तरफ से, लेकिन ये आपकी तरफ से भी हो सकती है। लेकिन सिचुएशन जो भी हो, ये गिव अप नहीं करना चाहते। स्ट्रगल बहुत दिखती है इनको। ये हमेशा ये चाहते हैं कि आपको प्रोटेक्ट करें और आपका कनेक्शन आगे भी बढ़े, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं रेस्ट की पोजीशन पे भी हो जाते हैं ताकि आपको कोई मतलब जैसे किसी बात को लेकर आप चिंता में ना आ जाए, ठीक है। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि बहुत ज़्यादा रेस्ट की पोजीशन पे या तो इनके हेल्थ इश्यूज़ हैं या फिर कुछ बीमारी या फिर जैसे कहते हैं ना वायरल फीवर जो जैसा हो गया है, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे लगता है। ये ओवरऑल ये क्या सोच रहे हैं अभी, तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि अपनी ज़िंदगी में आपके साथ एक हैप्पीनेस चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को सेटल डाउन करना चाहते हैं जिसमें कि इनका परिवार भी शामिल हो और आप भी शामिल हो, ठीक है। उनकी रजामंदी इनको बहुत इंपॉर्टेंट लगती है। और यहाँ पे ये भी कहूँगी कि ये कन्फ्यूजन में है, थोड़ा सा कन्फ्यूजन में है, लेकिन चीज़ों को ये कंटिन्यू करना चाहते हैं चाहे जो भी सिचुएशन हो। आज हमारा टॉपिक क्या था कि आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं, यानी कि आपके लिए कोई स्टैंड लेना चाहता ही नहीं चाहता, ठीक है। तो मुझे इनके कार्ड्स में, करंट फीलिंग्स में भी ये दिखाई दिया कि कन्फ्यूजन तो है इनको लेके, ये अपनी फैमिली को भी साथ लेके चलना चाहते हैं, फैमिली ओरिएंटेड मैन है, ऐसा मुझे यहाँ पे कहना पड़ेगा, ठीक है। ये अपनी फैमिली से दूर नहीं जा सकते और इसके लिए इनको बहुत सारी स्ट्रगल लगती है। आपको आपकी रिलेशनशिप में आपको इनके घर तक लाने के लिए इनको बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने पड़ेंगे, ऐसा <laughs> मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। आप मुझे बताइएगा कि एनर्जीज़ कितनी मिलती है आपसे, ठीक है। क्योंकि जब एनर्जीज़ मिलती है तो आप मेरी वीडियो को पसंद करेंगे, पसंद करते हो लाइक करेंगे, लाइक करेंगे तो सब्सक्राइब करना ज़रूरी है गाइज़, ओके। तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। देखिए इसके आगे मैं ये बताना चाहूँगी कि कहीं ना कहीं इनकी एनर्जी ये है कि आप में कास्ट इश्यूज़ है, आप में फैमिली नहीं मान रही, आपकी मदर इशू है, ठीक है। कुछ कुछ की मुझे ये भी लग रहा है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन है, इसी जिसके कारण आपके पार्टनर आपको क्लोजर या कोई क्लियरिटी नहीं दे पाते। तो अब ये योद्धा बन के कोई चीज़ों का सामना करने के लिए, उनको फेस करने के लिए तैयार हैं, ठीक है। इनकी इंटेंशंस कहे तो एक चीज़ को छोड़ के दूसरी चीज़ की नई शुरुआत करना चाहते हैं। जैसे कि इनमें ट्रांसफॉर्मेशन आ रहे हैं, बदलाव आ रहे हैं कि ज़िंदगी में अगर प्यार नहीं है, ज़िंदगी में अगर साथी अच्छा नहीं है, जैसे कि मैं कई बार अपनी वीडियोस में बताती हूँ आपको, आज भी बताऊँगी क्योंकि बहुत से नए सब्सक्राइबर आए हैं, उनको पता नहीं है। डेफिनेटली मैं हमेशा वीडियोज़ में बताती हूँ कि जब हमारा पार्टनर हमारी पसंद का नहीं होता, देखिए अरेंज मैरिज और लव मैरिज की बात नहीं करें, हम सिर्फ ये करें जब हमारा पार्टनर हमारी तरह का नहीं होता या फिर हमारी मतलब जैसे कि अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं होती तो वो जीवन जीते तो हैं लेकिन वो प्यार, वो मतलब एक कमी रह जाती है जीवन में, ठीक है। और आप देखिए उन कपल्स को जिनमें बनती नहीं है या फिर लड़ाई झगड़े बहुत होते रहते हैं या फिर कोई भी फैमिली से प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, ससुराल पक्ष अच्छा नहीं है, ठीक है, इस तरह की अगर एनर्जी होती है तो लड़के को बैलेंस करना पड़ता है, ठीक है, और लड़की को भी बैलेंस करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैं ये बताना चाहूँगी कि उनमें वो चला तो लेते हैं अपनी ज़िंदगी, लेकिन वो प्यार गायब हो जाता है, कहीं ना कहीं वो अंडरस्टैंडिंग गायब हो जाती है और मतलब कुछ करने की, कुछ आगे बढ़ने की इच्छाएं ख़त्म हो जाती है। देखिए हमारा पार्टनर जो हमारे साथ रहता है, जिसके साथ हमको ज़िंदगी जीनी है, तो उसके लिए हमको बहुत कुछ करने की इच्छा होती है। अगर वो अच्छा है, अगर अगर आपके हर पल वो साथ रहता है, हर कदम पे आपकी अच्छाई बुराई में आपके साथ रहता है, तो वो हमें मतलब ऐसे प्रेरणादायक होता है वो एक एक्चुअली उससे हमको प्रेरणा मिलती है कि आगे हमको क्या करना है, नया घर बनाना है, गाड़ी खरीदनी है, बच्चे पैदा करने हैं, डेफिनेटली उन बच्चों का भविष्य क्या होगा, ये सब चीज़ें तभी स्टार्ट होती है जब हम हम हमारे आपस में बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो, प्यार हो, पैशन हो, आप एक दूसरे के लिए कुछ भी करने के लिए रेडी हैं, ठीक है। इस तरह की एनर्जी होनी ही चाहिए। तो मुझे यहाँ पे ऐसे पार्टनर, आपके पार्टनर की एनर्जी लग रही है। देखिए इन्होंने बहुत बिखरा हुआ जीवन देखा है, अब ये अपने जीवन को समेटना चाहते हैं, कहीं ना कहीं अपने परिवार को और आपको बाँध के रखना चाहते हैं। ये नहीं चाहते कि कोई भी ऐसी सिचुएशन हो जहाँ पे देखिए थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी भी होगी, लेकिन अपने तरीके से देखिएगा आपके साथ कौन सी बात कहाँ फिट कर रही है, ठीक है, कहाँ फिट हो रही है। यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है कि <clears throat> बहुत से लोग अपनी फैमिली को साथ लेके चलना चाहते हैं, उनका भी मतलब रेस्पेक्ट होना चाहिए, इनको ऐसा लग रहा है, ठीक है। ये कहीं ना कहीं फैमिली से फाइट भी कर रहे हैं, लेकिन समझाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। देखिए आपके लिए कहाँ तक जा सकते हैं वो मैं लास्ट में देखूँगी, लेकिन इनकी इंटेंशंस ये है कि अगर इनको हील होना है तो डेफिनेटली इनकी फैमिली मेम्बर्स और सबके साथ होना है, ठीक है। यानी कि आपके रिलेशनशिप में जाना है तो आपसे नर्चर होना है तो सबके साथ मिलके सब काम करेंगे, ठीक है। मुझे बहुत से लोगों के लिए ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोग यहाँ पे इनके इंटेंशंस ये है कि आपके साथ आने वाले बच्चों तक का सोचा है इन्होंने, ठीक है, कि आपके बच्चे कैसे होंगे, या फिर ऑलरेडी ये बच्चे बच्चों के मतलब जैसे कहते हैं कि थर्ड पार्टी सिचुएशन है तो कहीं ना कहीं अपने बच्चों के बारे में भी सोचते हैं, ठीक है। ऑलरेडी इनके बच्चे हैं और उन बच्चों के बारे में भी सोचते हैं कि क्या आप उनको अपनी जैसे माँ का प्यार दोगे इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारी एनर्जी ऐसी लग रही है कि इंटेंशन ये है कि दो ऑप्शन में से आपको चुनना चाहते हैं और उस चुनाव में इनको थोड़ा सा कन्फ्यूजन इसलिए है कि क्योंकि इनके बच्चे भी हो सकते हैं, कुछ कुछ के, सबके नहीं। तो ये डेफिनेटली समस्या ऐसी है जहाँ पे ये खुद की नहीं बल्कि अपने बच्चों के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि वहाँ प्रायोरिटी ज़्यादा होती होनी चाहिए, ठीक है। जो भी इनकी मदर है, जो भी है वहाँ पे अनसेटिस्फाई मुझे दिखाई दिखाई दे रहे हैं और कहीं ना कहीं वो जो मदर है वो अपने बच्चों का भी ख्याल नहीं रख पाती, ठीक है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। यहाँ पे देखिए आपके साथ एक बार फिर से ये कंटिन्यू करना चाहते हैं, आपके साथ गृहस्थी बसाना चाहते हैं, लेकिन सबके लिए अलग अलग सिचुएशन होगी, ठीक है। अब बताती हूँ मैं आपको कि ये आपको किस हद तक जा सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं ये आपके लिए किसी को छोड़ने के लिए तैयार है। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि पेरेंट्स को छोड़ने के लिए, क्योंकि माँ बाप बहुत मतलब भगवान जैसे होते हैं, उन्होंने हमको शुरू से पाला है, उनकी थोड़ी बहुत तो रेस्पेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। आपके मन में उनके लिए प्यार और रेस्पेक्ट होनी चाहिए और उनके कहने से आपको चलना चाहिए। लेकिन देखिए कई बार होता है कि हो सकता है कि कई बार हम भगवान की तरह अपने माता पिता को मानते हैं, लेकिन कुछ बातें उनकी अच्छी नहीं लगती हमें, ठीक है। लेकिन ऐसे में आप या तो उनको समझाइए, अगर नहीं समझते हैं तो आप गिव अप कर दीजिए कि यस अगर वो नहीं तो और और भी नहीं, ठीक है। यानी कि आप अगर ज़िद कर रहे हैं तो ऐसी जेन्युइन ज़िद करिए जिससे आप किसी और से कनेक्ट ना हो, ठीक है। उनके कहने से आप किसी को हर्ट करके किसी और से शादी कर लेते हैं तो ये बात भी गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल आप अलग हट जाइए कि यस मुझे शादी ही नहीं करनी इस तरह का, अदरवाइज़ आप उनको बहुत मना सकते हैं। तो वो भी आपकी आ, आपकी भावनाओं को समझेंगे, ठीक है? जो आपका अटैचमेंट है अपने पार्टनर से उसको समझेंगे, ठीक है? और कहीं ना कहीं मान जाएँगे। तो मेरी बात मानिए, अगर आप लड़ाई झगड़े से या कंपटीशन से या कोई फैमिली ड्रामा फेस कर रहे हैं अपनी शादी को लेके या फिर अपने पार्टनर को लेके, तो कुछ मत कहिए, सिर्फ चुप हो जाइए और उनको शो करिए कि वो इमोशनली आपसे कितने अटैच हैं आपके पार्टनर, ठीक है? तो ये चीज़ें उनको भी फील होगी क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं देखिए आज की रीडिंग में मुझे लगता है कि आप कोई पहाड़ की तरह, कोई पहाड़ आपके सामने है और उस पर चढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है? मुझे ऐसा लगता है कि बहुत <laughs> कोई ना कोई पहाड़ या नदी आपके आसपास है और डेफिनेटली उसका, जैसे कहते हैं ना कि उसकी ऊंचाइयाँ, आपको ऐसा लगता है कि आपके रिलेशनशिप में इस तरह की ऊंचाइयाँ पार करनी पड़ेगी आपको, ठीक है? मतलब स्ट्रगल बहुत है एक तरह से मैं यहाँ पे कहूँ तो, ठीक है? यहाँ पे इनका मतलब जैसे कहते हैं ना मेन मकसद यही है कि आपके साथ बहुत आगे तक लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म तक चलना, ठीक है? और ये आपके साथ कहीं ना कहीं सेटल डाउन हो जाना चाहते हैं। आपके साथ बहुत, जैसे कहते हैं ना कि मुझे ऐसा लग रहा है कि नदी किनारे बैठ के आ, गले में हाथ डाल के आ, जैसे कि आप उस शांत नदी को देखना चाहते हैं, यानी कि अपने रिलेशनशिप में आप शांति से काम करना चाहते हैं, ऐसा मैं देख पा रही हूँ। नदी और बटरफ्लाई और ऑरेंज फ्लावर आज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है? या तो आपने कुछ ऑरेंज कलर का पहना हुआ है, मुझे ऐसा भी लग रहा है, ठीक है? कुछ कुछ के बैंगल्स हैं, कुछ के दुपट्टा हो सकता है, ठीक है? किसी ने ऑरेंज कलर का जैसे कोई सिर पे कोई क्लचर लगा रखा है, लिटरली <laughs> मैं इतना डीप देखती नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो दिखाई दिया वो मैंने बताया, ठीक है? चलिए देखते हैं कि आपके लिए क्या स्टैंड ले सकते हैं, ठीक है? क्या कर सकते हैं, किस हद तक जा सकते हैं। सबसे पहले मैं ये बताना चाहती हूँ, किसी को छोड़ना भी इनके लिए, देखिए कोई सिचुएशन को छोड़ सकते हैं आपके लिए, ठीक है? और किस हद तक जा सकते हैं, आपके रिलेशनशिप में बहुत हर्डल है तो उसमें विक्ट्री पाने के लिए कहीं ना कहीं किसी से फाइट करनी पड़े तो वो भी करेंगे, ठीक है? इनको किसी को समझाना पड़ा तो वो समझाएंगे डेफिनेटली। मुझे लगता है कि जैसे कहते हैं ना कि टैरो कार्ड में नाइट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी देखी होगी आपने, एक्शन की एनर्जी होती है और वो एक जैसे कहते हैं ना कि कोर्ट कार्ड होता है, तो उसमें क्या होता है गाइस, उस तरह की एनर्जी लग रही है कि आपके पार्टनर थोड़ा सा इमेच्योरिटी वाला बिहेव करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं कोई बहुत सारी प्लानिंग है इनके दिल में। ऐसा नहीं है कि आपके लिए कुछ सोचते नहीं है, प्लानिंग चल रही है, भरपूर प्लानिंग चल रही है और कहीं ना कहीं ये चाहते ये हैं कि आपके रिलेशनशिप में एक नया मोड़ आए और आपका, आपकी बातों को कोई समझे, आप इनकी भावनाओं को कोई समझे। मैं रखने की कोशिश करती हूँ, ये थोड़ा सा वेट अ मिनट गाइस, इनकी भावनाओं को कोई समझे, ऐसा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, ये चाहते ही हैं। और क्या, एक मिनट, ऑलराइट, तो और क्या हो सकता है आपकी रीडिंग में, तो मुझे आपके लिए क्या क्या किस हद तक जा सकते हैं, तो देखिए मुझे ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये कोई ऐसा इनिशिएट करना चाहते हैं, अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना चाहते हैं, जहाँ पे कि बहुत, जैसे कोई कहते हैं ना कि स्लो एनर्जी में आएंगे लेकिन बिल्कुल पक्का आएंगे, ऐसा लग रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल रेडी खड़े हैं, जैसे कि किसी ने प्रिपरेशन पहले से कर रखी है और ये इनिशिएट करना चाहते हैं। इनकी जो जैसे कहते हैं ना कि आ, किसी ने अपनी इंट्यूशन को फॉलो किया है और अपनी जो जैसे कहते हैं ना कि ड्रीम्स को ट्रू करने के लिए ड्रीम्स ड्रीम्स जो होते हैं हमारे सपनों को पूरा करने के लिए कुछ ना कुछ इनिशिएट करने जा रहे हैं, ठीक है? मुझे ये भी लगता है कि यहाँ पे बहुत कुछ इनके जैसे कि मन में है आपके लिए, बहुत सारी प्लानिंग्स है और बहुत सारे ऐसे काम हैं जो कि करने हैं, ठीक है? और यहाँ पे क्या किस हद तक जा सकते हैं तो मुझे लग रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रेयर कर सकते हैं आपके लिए, किसी से रिचुअल ले सकते हैं, डेफिनेटली कोई मंत्र वगैरह जाप कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं आपके लिए तो मुझे लग रहा है कि इनिशिएट इनकी तरफ से ही होगा। मुझे लग रहा है कि जो भी स्टैंड लेना है वो यही लेंगे और आपके ऊपर कोई भार नहीं डालना चाहेंगे, ठीक है? दूसरी बात मुझे ये भी लग रहा है कि अपने आप को हील करें क्योंकि यहाँ पे बहुत से इश्यूज़ हैं जो कि इनके पेरेंट्स से भी जुड़े हुए हैं, ठीक है? तो अपने आप को प्रिपेयर करके ये अपने पेरेंट्स का मदद चाहते हैं और वहाँ से कोई सपोर्ट चाहते हैं कि आपके प्या आपका प्यार इनकी ज़िंदगी में आए। आप प्यार आप प्यार जब करते हैं तो उसको ज़िंदगी में पाने के लिए जो इनिशिएट करना चाहिए वो इनकी तरफ से मैं देख पा रही हूँ, ठीक है? और क्या कर सकते हैं तो यहाँ पे आपकी रिलेशनशिप में आगे आने वाले समय में मैं इनिशिएट इनकी तरफ से देख पा रही हूँ और मुझे ये लगता है कि आपके लिए जो करना पड़ा, यानी कि मैं एक हद क्या बताऊँ लेकिन उसको मैं एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी, लेकिन जो करना पड़ा ये करेंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। कुछ बातें ऐसी हैं जो कि इनके फैमिली से रिलेटेड है, पेरेंट्स से रिलेटेड है, तो उसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, उनके उनको साथ लेके चलेंगे। ऐसा मैं ये नहीं कहूँगी कि उनको छोड़ देंगे, बिल्कुल नहीं, ऐसी एनर्जी तो मैंने स्टार्टिंग से नहीं देखी है, ठीक है? तो ये कहीं ना कहीं अपने पेरेंट्स को, अपने परिवार को साथ लेके चलने वालों में से है और फैमिली ओरिएंटेड मैन है और ये आपके लिए किस हद तक जाएंगे तो मुझे लगता है कि बहुत हारमोनी और एक नयापन आपके रिलेशनशिप में आएगा जहाँ कि आपके माता-पिता भी मानने वाले हैं, ठीक है? तो ये हदें पार उस टाइम करेंगे जब इनको कोई रास्ता नहीं दिखेगा। मुझे लगता है कि ये कब तक करेंगे, ये सब सिचुएशन कब तक हो सकती है। तो देखिए मुझे देखिए बहुत स्लो एनर्जी में है तो मुझे लगता है कि साल भर तो आप मान के चलिए, बारह मंथ तो मान के चलिए इनको। देखिए सबके लिए डिफ़र करेगा, लेकिन मैं कुछ डेट्स बता रही हूँ। बारह महीने किसी किसी के लिए लिटरली दो साल भी हो सकते हैं, किसी के लिए सेवन मंथ, ठीक है, किसी के लिए थर्टी डेट हो, थर्टी डेज़ हो सकते हैं, ठीक है, और किसी किसी के लिए ट्वेंटी डेज़, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप बिल्कुल उसी पॉइंट पे हैं जहाँ पे आपको एक डिसीज़न लेना है तो बहुत जल्द आपके लिए रिजल्ट मिल सकते हैं और किसी किसी के लिए थोड़ा लेट होंगे, डिले होंगी चीज़ें। यहाँ पे देखिए मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन अपनी फैमिली को छोड़ के, ठीक है, इनकी फैमिली का सपोर्ट इनको मिलता रहे और उनके आशीर्वाद से आप चलें आगे, तो ये ये ऐसी एनर्जी में है, ठीक है। ये किसी को कट ऑफ करने की नहीं सोच रहे, बल्कि कोई सिचुएशन ऐसी है जहाँ पे उस सिचुएशन से बाहर आने की कोशिश करें, ठीक है। जैसे आपके लिए कोई मान नहीं रहा तो उसको मनाने के लिए भरसक प्रयास करने वाले हैं। और ये क्या स्टैंड ले सकते हैं, तो मुझे ये भी लग रहा है कि बहुत से लोग अपने, जैसे कहते हैं ना कि अपने फैमिली मेम्बर्स को भी आपके लिए भला अपने सपोर्ट में खड़ा करेंगे, ठीक है। और ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है कि अ, जैसे जिस तरह की ये एनर्जी रखेंगे, मुझे देखिए आप आप अपनी रिलेशनशिप में आप दोनों को ही सलाह है, जो मेरे व्यूअर देख रहे हैं और जो मेरे व्यूअर मतलब जिनके लिए देख रहे हैं, तो उन दोनों के लिए मुझे ये एक सलाह लग रही है कि आप जैसा बोओगे वैसा पाओगे। तो मुझे यहाँ पे लग रहा है कि अपनी इंटेंशंस को बिल्कुल बिल्कुल क्लियर रखिए, ठीक है। कोई मान नहीं रहा तो उसके प्रति गलत भाव मत रखिए, किसी को बददुआएँ मत दीजिए, किसी के लिए बुरा मत सोचिए। तो ये एनर्जी आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। मैं जो कह रही हूँ उसके अकॉर्डिंग चलिए, ताकि आपकी एनर्जी मतलब क्या होता है कि हम जब नेगेटिव सोचते हैं, किसी को बददुआ देते हैं, किसी की मदर नहीं मान रही तो उनको बददुआ देना शुरू करते हैं, उनके लिए भला बुरा मन में सोचते हैं, तो ऐसी एनर्जी मत रखिएगा, ठीक है। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जो बोओगे वो पाओगे, ठीक है। तो आप जब बोओगे बिल्कुल सही सही, आप अपनी लाइन से यानी कि रिलेशनशिप में आप जब एक रास्ता ऐसा पकड़ेंगे जहाँ पे आपकी रिलेशनशिप बिल्कुल सही जा रहा है, आपने कोई गलत कदम नहीं उठाया, बिल्कुल पेरेंट्स के अकॉर्डिंग आप चलना चाहते हैं, तो उसी एनर्जी में रहिए, कोई नेगेटिविटी या किसी के लिए गलत मत सोचिए, ठीक है। तो जैसा पाओगे, जैसा बोओगे वैसा पाओगे, तो आपको रिजल्ट वाकई में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इनिशिएट मैं इनकी तरफ से देख रही हूँ, लेकिन आप इनको सपोर्ट बन के इनका सपोर्ट करिए। कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स हैं तो उनकी भी आप रेस्पेक्ट करिए, उनकी बात भी सुनिए। और ये बात एक और बात है कि आप दोनों मिलके कहीं ना कहीं पॉजिटिव रहेंगे तो ये रिजल्ट भी बहुत पॉजिटिव रहेंगे। जैसा कि मैंने कहा, जैसा बोओगे वैसा पाओगे, ठीक है। तो आपकी एनर्जी आज मुझे ये लग रही है कि आप दोनों को बहुत ही मतलब इनिशिएट करना है, बहुत अच्छे से अपने रिलेशनशिप को चलाने के लिए जो भी करना पड़े करे, ठीक है। रिलेशनशिप में सच्चाई के साथ चलिए, सच्चाई बताइए अपने पेरेंट्स को, गलत मत सोचिए, ठीक है। किसी के लिए बुरा भला मत कीजिए कि कोई मना भी कर रहा है तो उसको, जैसे कि मैंने बताया था अभी बीच में कि पॉज ले लीजिए, लेकिन चीज़ों को मतलब गलत रास्ते मत ले जाइए, ठीक है। कोई भी गलत कदम मत उठाइए। आपकी सबकी एज मुझे ऐसी लग रही है कि बहुत, जैसे साल तो बहुत हो चुके हैं, लेकिन आपको कोई डिसीज़न लेना है तो ऐसे मोड़ पे आप सबको साथ लेके चलिए, ठीक है। फिर भी अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सॉल्यूशन नहीं मिल रहा तो थोड़ा सा वेट करके दोबारा नेक्स्ट रीडिंग पे देखिएगा, ठीक है। तो ये एनर्जी मैं यहाँ पे कैच कर पा रही हूँ, लेकिन आप लोगों को जैसा बोओगे वैसा पाओगे वाली सिचुएशन मिलेगी, ठीक है। तो थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए और सबके लिए अच्छा सोचिए। आज तक की रीडिंग में बस इतना ही, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। जाते जाते एक सॉन्ग ज़रूर सुनिएगा, ठीक है। बहुत फेमस सॉन्ग है और आपने कई कई दफ़े सुना होगा, लेकिन मुझे यहाँ आज रिसेंटली क्लिक हुआ तो उसका मतलब ये है कि आपके लिए कोई ना कोई मैसेज उसमें है, ठीक है। तो सुनिएगा, तू मेरी ज़िंदगी है, तू मेरी हर खुशी है, तू ही प्यार तू ही चाहत तू ही आशिकी है। ये प्यार वाली बातें जो होती है वो इस तरह की होती है। मन कहता है कि सब कुछ कर जाओ, लेकिन अपने आप को कंट्रोल कीजिए। जैसा पाओगे, जैसा बोओगे वैसा पाओगे, ठीक है। आज तक के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट रीडिंग में मेरा वेट ज़रूर कीजिएगा, मैं ज़रूर मिलूंगी गाइस। Bye bye.